ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री Goswamy Tulsidas जी द्वारा रचित Sri Ramcharitmanas के Bal kand से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। जिस प्रकार संतों के बाद दुष्ट जनों को भी वो वंदना करते हैं और दुष्टों के जो स्वभाव के बारे में भी बता रहे हैं, किस प्रकार बता रहे हैं, सबसे पहले Goswamy Tulsidas जी के शब्दों में पद और पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। मैं अपनी दिस कीन्ह निहोरा, तिन्ह निज ओर न लाउब भोरा। बायस पलिअहिं अति अनुरागा, होहि निरामिष कबहुँ कि कागा। बंदव संत असज्जन चरना, दुखप्रद उभय बीच कछु भरना। बिचुरत एक प्राण हरि लेही, मिलत एक दुख दारुण देही। उपजहि एक संग जग माही, जलज झोंक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधू। भल अनभल निज निज करतूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधाकर सुरसरि साधु, गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जेहि भाव नीक तेहि सोई। भलो बलाई ही पै लहई, लहई निचाई ही नीचू। सुधा सराहिवु अमरता, गरल सराहिवु मीचू। देखिए अब क्या बता रहे हैं तुलसीदास जी, मैं अपनी दिस कीन ही निहोरा, तिन्ह निज ओर न लाउब भोरा। बायस पलिअहि अति अनुरागा, हो ही निरामिष कबहुँ की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौवा कौवों को कितना भी बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के मांस को त्याग कर सकते हैं क्या? नहीं। बंदव संत असज्जन चरना, दुखप्रद उभय बीच कछु करना कछु बरना। बिचुरत एक प्राण हरि लेही, मिलत एक दुख दारुण देही। अब तुलसीदास जी बता रहे, अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। उपजहि एक संग जग माही, जलज झोंक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों मतलब संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मतलब मृत्यु रूपी संसार से उभारने वाले हैं और असाधु मदिरा के समान मोह, प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाले नीच हैं। दोनों को उत्पन्न करने वाला जग रूपी अगाध समुंदर एक है। मतलब शास्त्रों में समुंदर मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। बल अनभल निज निज करतूति, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधाकर सुरसरि साधु, गरल अनल कलिमलि सरिभ्यादु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जेहि भाव नीक तेहि सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा जी और साधु एवं विष, अग्नि, कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्म नाश और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो बलाई ही पै लहई, लहई निचाई ही नीचू। सुधा सराहिव अमरता गरल सराहिव मीचू। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किया जाता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण। भारत माता की।